स्टार प्लस के यूट्यूब पेज़ पर आने के लिए आप सब का धन्यवाद अपने फेवेट चोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें स्टार प्लस के यूट्यूब पेज़ को and hit the bell icon तुम्हें बच्ची के शरीर पर किसी भी तिल या ऐसी निशानी के बारे में बताना होगा जो जन्म से हो और जिसके बारे में मात्र तुम ही जानती हो क्या ऐसी कोई निशानी या तिल है बता हाँ हाँ कोई तो निशान होगा जैसे तिल हाथों पर पाओ पर या पीट पर हाँ है ना इसके पीट पर तिल है मैं इसे अंदर ले जाकर देखती हूँ एक मेट रुको जिगना तुम और गोपी तुम दोनों भी जाओगे साथ निभाना साथिया धबल जी चाय क्या बात है दवल जी? किंजल जी मैं सोच रहा हूँ कि यह जो पैसे हैं इन्हें पुलिस को वापिस देने में ही बलाई और दवल जी आप हमारे हालात अच्छी इतरह जानते हैं और वैसे भी वाई के दिन भर के ताने सुनू को ऐसा नहीं लगता के इन पैसों से हमारा बला हो सकता है अरे गेलो थाईगा अच्छी दवल जो हाथ आई लक्षमी को ऐसे लोटा रहा है हरे जोर से चोरी करना कोई गलत बात थोड़ी नहीं क्यों गलत बात नहीं है? हाँ? चोरी चोरी होती है तुम तो जाती हो भावी कि धवल एक संसकारी लड़का है जब तक ये चोरी के पैसे वापिस नहीं कर देगा उसके गले से निवाला नहीं उत्रेगा जैन से तो वो इस घर में भी नहीं रह पाएगा अगर उसने पैसे लोटा दिये तो हूँ एने पोताना खर्मा नहीं रह वादो केहर कानोनी तरीके से कमाई गए पैसो से कभी भी किसी की भलाई नहीं हो सकती बल्कि इन पैसो से सिर्फ घर में मुसीबत आ सकती और कुछ नहीं आपको नहीं लगता जो मैं कह रहू हो सही है यह क्या कर रहे है किंजल जी आप धबल जी इस घर में करीब करीब हम पैसो पर ही जी रहे हैं और वो पैसा कोई ना कोई बहाने से मेरे पीहर से मगवाया जाता है तो यह भी एक किसम की चोरी ही हुई ना किंजल यह बक्वास करने की तेरी हिम्मत कैसे होई किंजल गलत क्या कहा मैंने सही कहा ना यह जो आज आपकी इतनी प्रॉपटी है और यह जो आपकी ठाट बाट है ना फई यह मेरे पीहर के पैसो से ही है खबरदार अब एक शब भी आके बोला तो बोलूंगी क्या कर लेंगी आप किंजल भाभी चुप में कर जाओ तो किंजल तु यह सारा तेन तुम दोरा जगडा करती रहती हो भाभी तुम चलो मेरे साथ आप तो बीच में बोलिये हिमात मदुबेन आप किंजल ना मोड़ा पर तालू तो लकाड़ उच पड़ छे फई इस पैसे के पीछे घर में बहुत कलिश पढ़ गया क्या पको कुछ याद है जी मुझे अची तरह याद है वो दिन पर्णी जी मुझे बोलने दीजिए आप तो बस इतना बताए कि क्या मैं सही हूँ यह मेरी बेटी प्रीती है जब यह बहुत चोटी थी मैं इसे तभी मंदिर के अंदर छोड़ाए थी और भूबी फटे कपड़ों में एक गरीब माँ अपने बच्ची के लिए डंके कपड़े भी नहीं जुटा सकती पन्दिछी ये अवरत क्या सच कहरी है बच्ची के कपडों का रंग था हाँ अहाँ बठाए कपडों का क्या रंग था पाणी लोई पिणिनी डोबी डफ़ोर तुम्हें बीच में बोलने की कोई आवश्यक्ता नहीं है भटी गंदी कप्डू का रंग मैं कैसे बताऊं शायद सफेद और लाल में था अंडे जी ये जो कह रही है क्या वो सच है जी हाँ ये ठीक है रही है मुझे तो लगता है बच्ची की मा यही है अगर ये गौरी को ले जाकर अच्छी तरह से उसकी देखबाल करना चाहती है तो यही उसकी मा होंगी वरना आज के वक्त में कौन एक अंजाने बच्चे का बोज अपने सर पे लेना चाहेगा वरना आज कल तो लोग बच्चों को लाकर मंदिर की सीड़ियों पर छोड़ जाते हैं और फिर वापस पलट कर देखते भी नहीं बहुत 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 दन्यवाद पंडी जी आज आज आपके बेजे से मुझे मेरी बेटी मिल गए यह, चलो बेटा, देखाना, लेही तुमारी माहों चलो आपके बेटा, बेटा, बेटो, बेटो, बेटो यहाँ गोरी, गोरी रोना बंद करो, ठीक हो जाएगा बेटा मीठी बेन, जल्दी जाएए, फॉस्टेट बॉक्स लेकर आएए रो मत बिटा, मैं तुम्हे अभी डॉक्टर के बस ले जाओंगी, तुम जल्दी ठीक हो जाओगी बात जरूर है, यह तांके के निशान हन, हमेशा के लिए रह जाएंगे मेरा दूपट, कोपिया आपको कुछ और चाहिए क्या? नहीं शुक्रिया, अब मैं अपनी बेटी को ले जा सकती हूं, चलो बेटा रुको तुम्हारे पास क्या सबूत है, कि यही तुम्हारी बेटी है और तुम ही इस बच्ची की माँ हो अब और कौन से सब उद्धू में? मैंने पंडीर जी को सारी बाते बताई और इन्होंने भी कहा खिए मैं इसकी माँ हूं सिफ पंडीर जी के अनुमान के भरोसे मैं गौरी को यहां से ले जाने नहीं दे सकती मुझे सबूत चाहिए कोई ऐसा सबूत बताओ, इसे इसाबीत हो, यह तुम्हारी बेटी है और वैसे भी, मैंने पुलिस को फॉन कर दिया है आदे गंडे पुलिस आजएगी, लेकिन तब तक कोई पुक्ता समूस बताओ अब अब और कौन से सबूत ढूंडू मैं एक ऐसा सबूत जिसके बारे में सिर्फ मा या पिता जानते हैं मेरे कहने का ताथ परे यह है कि बच्ची के शरीर पर कोई ऐसी निशानी जो तुम्हें याद हो और सबूत के तौर पर तुम हम सब को बता सको ताकि हमें यकिन हो जाए कि तुम ही इस बच्ची के मा हो अब मुझे कोई सबूत नहीं देना है अरे बाह और मुझे कितने पर ताबित करना पड़ेगा कि यह मेरे बेटी है चलो लुक जाओ जब तक पुखता सबुत तुम हमें नहीं दोगी कि गौरी तुम्हारी बेटी है तब तक गौरी को यहां से नहीं ले जा सकते चलो गौरी बिल्कुल सही तुम्हें बच्ची के शरीर पर किसी भी तिल या ऐसे निशानी के बारे में बताना होगा जो जन्म से हो और जिसके बारे में मात्र तुम ही जानती हो क्या एसी कोई निशानी या तिल है बताओ हाँ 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 कोई तो निशान होगा जैसे तिल हाथों पर पाओ पर या पीट पर हाँ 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 है ना इसके पीट पर तिल है मैं इसे अंदर ले जाकर देखती हूँ चलो गर एक मेट रुको जिगना तुम और गोपी तुम दोनों भी जाओगे साथ निभाना साथिया स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक शेर और सबस्क्राइब करें स्टापलस यूट्यूब पेज को